का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज जो मैं आपके लिए वीडियो कंटेंट लाया हूँ, कुछ हट के वीडियो कंटेंट है। नॉर्मली हम कई बार देखते हैं स्टॉक रिकमेंडेशंस का वीडियो है, या फिर कोई बोनस आने वाला है, कोई स्प्लिट होने वाला है, या फिर कोई किसी कंपनी का क्वार्टर का न्यूज़ है। ऐसे सब वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पे मिलेंगे। लेकिन आज जो मैं वीडियो लाया हूँ बहुत हट के वीडियो लाया हूँ। इस वीडियो के बनाने के पीछे एक मेन कारण है जो हर एक इन्वेस्टर को समझना चाहिए और हर एक ट्रेडर को भी समझना चाहिए। इस वीडियो का टाइटल है big rally in market, Rakesh Jhunjhunwala interview highlights. कल के दिन पे आरजे ने इस बजट के ऊपर अपने व्यूज़ दिए थे, राकेश झुनझुनवाला जी ने अपने इस बजट पे व्यूज़ दिए थे और इस व्यूज़ के ऊपर मैंने पूरा एक वीडियो बनाया जो मेन हाईलाइट्स है उनके इंटरव्यू पे, उसको इस इस वीडियो में लाया हूँ आपके लिए। और इस इस वीडियो को बनाने का जो मेन कारण है वो आगे चल के आपको इस वीडियो में पता चलेगा। ऐसे कई सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिलेंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि दिन में दो बार कुछ ना कुछ अच्छी लर्निंग्स मिले और वीकली चार से सात सात से आठ बड़े वीडियोस मिले, जिससे आपका STOCK MARKET का इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग और बेहतर हो सके। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले नए सब्सक्राइबर्स को अपने बारे में कुछ बताना चाहूँगा। मैं एक सेबी रजिस्टर्ड ऑथराइज पर्सन हूँ since two thousand seven, associated with one of the top most broking firms in India, financial consultant, investment advisor, mutual fund manager, S I P manager, advisory products है काफ़ी सारे हमारे कंपनी के, और हमारी कंपनी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है क्लाइंट्स के लिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो की शुरुआत में एक वीडियो का ओवरव्यू देना चाहूँगा। In this video we will see the highlights of interview of India's leading investor Mister Rakesh Jhunjhunwala on budget twenty one twenty two. The main reason to make this video is to understand how we need to change our mindset towards investment and how we need to understand the economy. Budget से एग्जैक्टली सात से आठ दिन पहले STOCK MARKET में काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी। करीबन पाँच से छः हज़ार पॉइंट सेंसेक्स में गिरावट हो चुकी थी और निफ्टी में करीबन पंद्रह सौ पॉइंट का करेक्शन हुआ था। ये इसीलिए हुआ था क्योंकि मेजर रेजिस्टेंस जो फिफ्टी थाउजेंड का Sensex life time high touch किया था और वहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग आया, लेकिन बजट जैसे ही नज़दीक आने लगा तो पब्लिक का माइंडसेट में यह आया कि बजट कैसा होगा, इसके लिए पहले ही प्रॉफिट बुकिंग कर लो या फिर अपने स्टॉक्स भी कॉस्ट टू कॉस्ट सेल कर दो। प्रॉफिट बुकिंग करना कोई गलत बात नहीं है, आपको प्रॉफिट बुकिंग करते रहना चाहिए, लेकिन कुछ सेट ऑफ क्वांटिटी में। पूरा सेट ऑफ क्वांटिटी सेल कीजिए या फिर शॉर्ट सेलिंग करना है STOCK MARKET में without any reason, without being judgmental without being judgmental, तो ये गलत बात है।
Budget में जिस हिसाब से नवंबर, दिसंबर, जनवरी में एफ I S का जो इनफ्लो आया था इंडियन STOCK MARKET में, और जो गवर्नमेंट ने जो कोविड के कोविड के दौरान, लॉकडाउन के दौरान जो रिलीफ पैकेजेस दिए थे, वैक्सीन लॉन्च होने वाला था, वैक्सीन हो चुका था लॉन्च और उसके ट्रायल्स भी शुरू हो चुके थे, तो ये सब जो रीजंस थे वो इंडियन STOCK MARKET को बूस्ट करने वाले थे। और बजट का सब ऑलमोस्ट कह सकते हैं सभी को अंदाज़ा था कि बजट काफ़ी अच्छा होने वाला है। उसके बावजूद इन्वेस्टर्स ने अपना स्टॉक जो है वो या कॉस्ट टू कॉस्ट सेल किया है, या फिर प्रॉफिट बुकिंग पूरा क्वांटिटी में किया है, या फिर शॉर्ट सेलिंग की है ट्रेडर्स ने। देखिए, मैं फिर से रिपीट करता हूँ, प्रॉफिट बुकिंग करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन एक लिमिट में कीजिए प्रॉफिट बुकिंग, एक सेट ऑफ क्वांटिटी में कीजिए। एक सेट ऑफ क्वांटिटी को हमेशा पोर्टफोलियो में बनाए रखिए अनलेस क्लियर डायरेक्शन आ चुका है मार्केट में कि यहाँ से मार्केट बेरिश मोड में ही जाने वाली है, तभी जाके आपको शॉर्ट सेलिंग करना है, तभी जाके आपको पूरी क्वांटिटी सेल करनी है। इस समय जिन्होंने बजट के पहले जिन्होंने अपना स्टॉक्स कैश में या डिलीवरीज में सेल किया होगा, कैश मार्केट में या फिर प्रॉपरली डिलीवरी सेल किया होगा, आज वही स्टॉक्स अगर वो वापस लेना चाहेंगे तो ऑलमोस्ट दस से पंद्रह टके का हर एक स्टॉक में फ़र्क आ चुका है। आज आप टाटा मोटर्स का एग्जाम्पल लीजिए या फिर कोई भी ऑटो सेक्टर का एग्जाम्पल लीजिए, स्टील सेक्टर का एग्जाम्पल लीजिए, सभी सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर, जितने भी सेक्टर इस समय चले हैं, सभी सेक्टर में आपको दस से पंद्रह टका ऊपर और देना पड़ेगा अगर आपको उसी स्टॉक में वापस अपना पोर्टफोलियो में बनाए रखना है तो। तो ये चीज़ आपको समझना है कि इन्वेस्टमेंट में कुछ सेट ऑफ क्वांटिटी को हमेशा मीडियम से लॉन्ग टर्म के लिए रखिए और कुछ सेट ऑफ क्वांटिटी में as per the scenario of the market आप सेल कीजिए या फिर प्रॉफिट बुकिंग कीजिए। This step was not the this step was not at all required and the investors needed to hold their stocks. जिन्होंने कॉस्ट टू कॉस्ट सेल की है, जिन्होंने प्रॉफिट बुक किया था बजट के पहले, प्रॉफिट बुकिंग करना सेट ऑफ क्वांटिटी में, फुल क्वांटिटी में नहीं करना है आपको। I have told many times in my previous video that whenever Nifty and Sensex has made new high, it has more potential to go still further at higher levels. जब निफ्टी करीबन थर्टी फाइव थाउजेंड पहुंचा था तो थर्टी फाइव थाउजेंड पे पब्लिक को, सॉरी सेंसेक्स जब थर्टी फाइव थाउजेंड पहुंचा था तभी पब्लिक को लग रहा था कि ये सेंसेक्स का हायर आ गया, यहाँ से बेरिश मार्केट शुरू हो जाएगी। बेरिश मार्केट नहीं शुरू हुई, सेंसेक्स चला गया फोर्टी थाउजेंड। जब लाइफ टाइम हाई पहली बार टच किया forty two thousand, forty four thousand, तभी लगा था कि निफ्टी का ये पीक लेवल आ चुका है, सेंसेक्स का ये पीक लेवल आ चुका है, निफ्टी का ये पीक लेवल आ चुका है। तेरह हज़ार निफ्टी पहुंच गई, पीक लेवल आ चुका है और आज निफ्टी चौदह हज़ार नौ सौ तक पहुंच गई है और सेंसेक्स पचास हज़ार प्लस में बंद हुआ है आज के दिन पे, पचास हज़ार पाँच सौ में प्लस, पचास हज़ार पाँच सौ प्लस में बंद हुआ है। तो जब भी सेंसेक्स या Nifty life time high touch करते हैं तो उसका मतलब ये नहीं कि वहाँ से आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है या फिर शॉर्ट सेलिंग करना है, क्योंकि वहाँ पे और भी अंदर पोटेंशियल है निफ्टी और सेंसेक्स में कि वो और ऊपर के लेवल्स को टच कर पाएंगे। तो ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझना है और ये चीज़ को आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है, whether you are doing investment या ट्रेडिंग, जो भी आप कर रहे हैं। Let us understand the views of R J on this budget.
सबसे पहला जो प्रश्न पूछा गया कि आपका थॉट्स क्या है ये बजट के लिए, फर्स्ट क्वेश्चन जो थे giving thumbs up to Nirmala Sitharaman ji on budget twenty twenty one. The big bull of D Street Rakesh Jhunjhunwala said he gave he give ten on ten, ten out of ten on to the budget. Ten out of ten इस बजट को दिया है। सब कुछ बजट में उनको पसंद आया है और इस बजट को उन्होंने ग्रोथ ओरिएंटेड कहा है। The budget is growth oriented and it is laying ground for India to get double digit growth. यानी ये पहली बात तो उन्होंने टेन ऑन टेन कहा है इस बजट को, साथ ही में ग्रोथ ओरिएंटेड कहा है, यानी कि इंडियन STOCK MARKET में जो भी एफ I S का इनफ्लो आ रहा है वो आ, आने वाले कुछ समय तक रहने वाला है इंडियन STOCK MARKET में, या फिर वो इनफ्लोज बढ़ भी सकते हैं और इंडिया का जो ग्रोथ होगा वो डबल डिजिट ग्रोथ होगा। दूसरा जो व्यू दिया है उन्होंने, bold steps by government to keep tax slab change. जैसे मैंने कल के वीडियो में कहा था कि टैक्सेस में कोई चेंज नहीं हुए और ये सबसे बड़ा बोल्ड स्टेप है, क्योंकि टैक्सेस में अगर कुछ चेंज करते तो वो जो इंडियन STOCK MARKET का जो ग्रोथ हुआ था वो ग्रोथ रुक जाता था। जैसे बजट के पहले जो प्रॉफिट बुकिंग आया था वहाँ पे ग्रोथ का स्टॉप हो चुका था, पब्लिक कंफ्यूज हो चुकी थी कि बजट कैसा आएगा और बजट अगर थोड़ा भी ऊपर नीचे होता तो ये शायद जो जो डाउनफॉल था वो कांस्टेंट नीचे की तरफ जाता था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और गवर्नमेंट ने ये नहीं किया, इसीलिए बहुत अच्छा किया गवर्नमेंट ने। और इसीलिए राकेश झुनझुनवाला जी ने कहा कि bold steps by government to keep the tax slab unchange, ये सबसे बड़ा पॉइंट उन्होंने कहा है। दूसरा कहा है government will take bold steps to grow further economy, यानी कि ये एक फुल स्टॉप नहीं हुआ है गवर्नमेंट की तरफ से, गवर्नमेंट और भी ऐसे स्टेप्स लेंगे जिससे इंडियन इकोनॉमी और ऊपर की तरफ जाएगी, इंडियन इकोनॉमी और ग्रो करेगी फ्यूचर में, ये भी उन्होंने कहा है। साथ ही में current market view, current market view जब उनको पूछा गया कि करंट मार्केट व्यू उनको क्या लग रहा है, क्लियर कट उन्होंने कहा है कि ये बुल मार्केट है और ये बुल मार्केट आगे भी कंटिन्यू रहने वाला है। जो करेक्शन आया था वो टिपिकल बुल मार्केट करेक्शन था, इमीडिएट पब्लिक ने प्रॉफिट बुकिंग किया था, ट्रेडर्स ने शॉर्ट सेलिंग किया था और आज वो सभी फंस चुके हैं जो भी शॉर्ट सेलिंग किया था जिन्होंने, और जिन्होंने प्रॉफिट बुकिंग किया था वो सभी अभी सभी को एटलीस्ट और कुछ दिनों तक राह देखना पड़ेगा जब तक वो लेवल पे वापस स्टॉक्स आएंगे और वापस वो लेवल पे वो अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड कर पाएंगे। तो ओवरऑल इंडियन STOCK MARKET के लिए आर जे ने कहा है कि क्लियर ये बुलिश मार्केट है और ये बुल मार्केट आगे भी कंटिन्यू रहने वाला है। सेक्टर वाइज जब उनको पूछा कि सेक्टर्स कौन से अच्छे लग रहे हैं तो उन्होंने क्लियर कट कोई सेक्टर के ऊपर पिन पॉइंट नहीं किया कि ये सेक्टर में आप इन्वेस्ट कीजिए या फिर ये सेक्टर में आप ये सेक्टर में से आप अपना इन्वेस्टमेंट निकाल लीजिए। उन्होंने डायरेक्टली डिप्लोमेटिक आंसर दिया है इस समय कि सभी सेक्टर्स अच्छे चलने वाले हैं और उन्होंने उनको ये लग रहा है कि जो सॉवरेन फंड फंड मनी है और पेन एक्स जो पेंशन का जो पैसा है वो इंफ्रास्ट्रक्चर के थ्रू बाजार में और भी आएगा फ्यूचर में। तो इनडायरेक्टली उन्होंने कहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो सेक्टर है वो आने वाले दिनों में और भी चलने वाला है और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में अगर आपको एक लीडिंग पिक लेना है तो एल एंड टी से बढ़िया कोई स्टॉक नहीं है। तो ये क्लियर कट कहा है कि सभी सेक्टर चलने वाले हैं और सभी सेक्टर में अच्छा ग्रोथ होने वाला है। साथ ही में उन्होंने ये भी कहा कि डिसइन्वेस्टमेंट का जो गवर्नमेंट का फैसला है, पी दो पी एस यू बैंक और एक इंश्योरेंस कंपनी का, वो बहुत ही पॉजिटिव लिया है गवर्नमेंट ने, क्योंकि वहाँ पे गवर्नेंस बढ़ जाएगी उस पर्टिकुलर पी एस यू banks में, इंश्योरेंस सेक्टर में, जिससे जो बैड लोन्स है या फिर जो लोन का लोन डूब जाती है वो लोन डूबना कम हो जाएगी और ऑटोमेटिकली बैंक के ऊपर बैंक का जो बैलेंस शीट है वो बैंक का बैलेंस शीट अच्छे से बना रहेगा। तो डिसइन्वेस्टमेंट का जो व्यू है उस पर भी आर जे ने काफ़ी अच्छा पॉजिटिव आउटलुक दिया है। नेक्स्ट ईयर का व्यू जब उनको पूछा तो next year view next year का व्यू कैसे लग रहा है, तो क्लियर कट उन्होंने कहा कि ये क्वार्टर में आप वन परसेंट ग्रोथ देखेंगे आने वाले क्वार्टर में, लेकिन नेक्स्ट ईयर जो ग्रोथ रहेगा वो शार्प ग्रोथ होगा, क्योंकि जिस हिसाब से इन्फ्लोज आ रहा है एफ I S का, डी I S का इस समय इंडियन STOCK MARKET में, उससे वो जो ग्रोथ है नेक्स्ट ईयर का बहुत शार्प होने वाला है। और जितने भी बड़ी बड़ी रेटिंग एजेंसीज है उन्होंने पिछले दो से तीन महीने में इंडियन STOCK MARKET को और स्पेशली निफ्टी को काफ़ी हायर एंड में रेट किया है। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है नेक्स्ट ईयर का शार्प ग्रोथ देखने के लिए। तो ये था, ये कुछ हाइलाइट्स थे इस वीडियो के, और जो मेन पॉइंट मुझे समझाना था वो मैं पहले ही समझा चुका हूँ। प्रॉफिट बुकिंग कीजिए, लेकिन लिमिट में कीजिए प्रॉफिट बुकिंग, पूरे स्टॉक्स को सेल आउट मत कीजिए, कुछ सेट ऑफ क्वांटिटी को मीडियम से लॉन्ग टर्म रखिए ताकि आपको उस पर्टिकुलर रैली का बेनिफिट मिल सके। आपके स्क्रीन पे इस समय आपको मेरा सोशल मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैंडल दिख रहे हैं, आपको मेरा ईमेल आईडी दिख रहा है, मेरे मोबाइल नंबर दिख रहे हैं। अगर आपको इक्विटी में, करेंसी में, कमोडिटीज़ में, किसी भी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करना है, ट्रेनिंग लेना है या फिर ट्रेडिंग करना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही मैं फिर से एक बार रिपीट करना चाहूँगा, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है पहले सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, शेयर कीजिए, ताकि आपको दिन में दो बार कुछ ना कुछ अच्छी लर्निंग्स मिले और वीकली ऐसे सात से आठ बड़े वीडियोस मिले जिससे आपका STOCK MARKET का इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग और बेहतर हो सके। Thank you.